Hello friends, myself Rakesh Jha and today we are discuss about land degradation and conservation measures. तो पिछले लेक्चर्स में हमने पढ़ा था कि लैंड का हम यूटिलाइज कैसे करते हैं और किस तरह से लैंड यूज़ पैटर्न है इंडिया में, ठीक है, लैंड का यूज़ किस तरह से इंडिया में हो रहा है। तो आज हम land degradation and conservation measures, यानी कि लैंड का जो डिग्रेडेशन है मीन्स कि उसका जो फर्टिलिटी है वो किस तरह से घट रहा है या लैंड को किस तरह से नुकसान हो रहा है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। वही हम इस लैंड का जो डिग्रेडेशन हो रहा है उसको किस तरह से हम बचा सकते हैं, उसके कौन-कौन से मेजर्स है which we have taken to step to conserve the land, यानी कि हम लैंड को किस तरह से हम बचा सकते हैं, उसके स्टेप्स कौन से हैं, मेजर्स कौन से हैं, वो हम आज डिस्कस करेंगे। तो सबसे first we are talk about land degradation, what are the, what are the causes of the land degradation, and second thing we discuss and we learn uh, what are the measures to conserve the land degradation. तो फर्स्ट हम जो हमारा टॉपिक है लैंड डिग्रेडेशन उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। We have shared our land with the past generation and will have to do with the future generation too. Means कि हमारा जो ये लैंड है ये हमें, हमें हमारे पूर्वज से मिला है, हमारी जो पास्ट जनरेशन है उन लोग ने हमें दिया है, और हमें भी क्या करना है कि हमारे आने वाली जो पीढ़ी है, जो फ्यूचर जनरेशन है, उनके लिए हमें लैंड बचा के रखना है। जिस तरह से हम इसका अच्छे से यूज़ कर पा रहे हैं तो हमारे आने वाले फ्यूचर भी उसको अच्छे से यूज़ कर पाए, इसलिए हमें लैंड को उस तरह से यूज़ करना है। 95% of basic needs for food, shelter and clothing are obtained from the land. यानी कि हमारी जो बेसिक नीड्स है, रोटी, कपड़ा, मकान, शेल्टर, फूड एंड क्लोथ, कहाँ से हमें मिल रहा है? थ्रू लैंड मिल रहा है, ठीक है, ऑब्टेनिंग लैंड, यानी 95% नीड हमारा कौन फुलफिल कर रहा है? लैंड कर रहा है। Human activities have not only brought about degradation of land but have also aggravated the pace of natural forces to cause damage to land. यानी कि ह्यूमन एक्टिविटी, हमारी जो एक्टिविटी है वो ना हमारे नुकसान पहुंचाई हमारी ज़मीनों को, मीन्स कि लैंड डिग्रेडेशन में बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। इसके अलावा लैंड डिग्रेडेशन बढ़ाने में और दूसरे स्टेप्स भी उसने खड़े किए, मतलब और प्रॉब्लम्स भी खड़े किए हमने, ठीक है, हमारी एक्टिविटीज़ ने, ठीक है। तो इससे बहुत सारा प्रॉब्लम हुआ लैंड को, ठीक है। तो हमने किस तरह से लैंड को डिग्रेडेड, डिग्रेड किया वो देखते हैं। How we degradation of land. Some human activities such as deforestation, overgrazing, mining and quarrying, यानी कि हमारी जो एक्टिविटीज़ थी, हम इतने लालची, इतने ग्रीड पीपल हैं हम कि हमें, अ, थोड़े से में हमारा पेट नहीं भरता है, हमें बहुत ज़्यादा चाहिए, वी नीड मोर, ठीक है।
तो हमने क्या किया, सबसे पहले तो डिफॉरेस्टेशन किया, हमें ज़रूरत हुई हमने पेड़ काटे, ठीक है, जितना मन चाहा उतना डिफॉरेस्टेशन किया, उतने पेड़ काटे, ठीक है। ओवर ग्रेजिंग, साथ में हमने क्या किया, पशुपालन एनिमल हस्बेंड्री, उसमें क्या हुआ, देखिए जानवर तो जानवर होता है, अभी उनको आप चराने चल जाओगे ज़मीन पे तो वो क्या करेगा, वो ये सोच के थोड़ी खाएगा घास को कि आ, उसका ज़मीन का कुछ नुकसान ना हो, लैंड का डिग्रेडेट ना हो, या मिट्टी को हम ना खाए। वो क्या करेगा, उसको भूख लगी है ऐसा उखाड़ देगा घास को। तो जो उखाड़ेगा घास को, तो वो जो घास है, जो ग्रास है, जो रूट से लगा हुआ है, इस तरह से ये रूट है, ठीक है, ये लैंड है, इस पर ग्रास लगा हुआ है, तो कैटल जो है इधर से कट थोड़ी करेगा, उसको ज़्यादा भूख लगेगा तो यहाँ से पूरा उखाड़ देगा वो। इससे क्या होगा, लैंड डिग्रेडेशन होगा, इससे नुकसान होगा लैंड को, ठीक है। तो ओवर ग्रेजिंग की वजह से भी लैंड डिग्रेडेशन हुआ है। इसके अलावा और कौन से पॉइंट है, माइनिंग, जैसे कि आप माइनिंग जानते ही हैं कि झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में बहुत माइनिंग होती है, कोयले की खदान है वहाँ पे, ठीक है, कोल माइनिंग होता है, यानी ज़मीन के अंदर से कोल निकाला जाता है, मिनरल्स निकाले जाते हैं, या ब्रास निकाला जाता है, कॉपर निकाले जाते हैं, ठीक है। तो कोल ये सब जो निकालते हैं तो उसके बाद क्या हो जाता है, उस एरिया में गड्ढा हो जाता है, ठीक है। तो एरिया में गड्ढा हो जाता है, बाद में उस गड्ढे को भरा नहीं जाता है, उधर आ, क्या कहते हैं, ऐसे खाली छोड़ दिया जाता है, जिसकी वजह से जो लैंड स्लाइड होने का जो खतरा है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है उस एरिया में, ठीक है। तो माइनिंग भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है लैंड डिग्रेडेशन में। And quarrying to contributed significantly in land degradation, और ये सारे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ह्यूमन एक्टिविटीज़ के जो लैंड डिग्रेडेशन होता है जिसकी वजह से, ठीक है। Mining sites are abandoned after excavation work is complete, leaving deep scars and traces of the bordering. यानी कि जैसे कि मैंने बताया कि उन लोग माइनिंग एरिया में जहाँ पे आप कोल निकालते हो वहाँ पे उस जगह को ऐसे ही छोड़ दिया जाता है, ठीक है। और उसकी वजह से क्या होता है, वो जगह गड्ढे भरे नहीं जाते और उसकी वजह से लैंड स्लाइड होने का खतरा है, और वहाँ पे जो लैंड है अगल बगल में उसको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचता है, लैंड डिग्रेडेशन होता है। In state like Jharkhand, Chhattisgarh, Madhya Pradesh and Odisha deforestation due to mining have cause severe land degradation. और छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश ये सब जो एरिया है वहाँ पे, उड़ीसा ये सब जो एरिया है वहाँ पे डिफॉरेस्टेशन की वजह से, और दूसरा कौन सा रीज़न, माइनिंग की वजह से वहाँ पे लैंड डिग्रेडेशन हुआ है। तो आपको पूछा जा सकता है कि डिफॉरेस्टेशन इंडिया की अगर हम बात करें तो कहाँ कहाँ पे सबसे ज़्यादा हुआ है, तो झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ एंड उड़ीसा, और माइनिंग भी वहीं पे सबसे ज़्यादा होती है, इसकी वजह से वहाँ पे जो है लैंड का डिग्रेडेशन होता है। सेकंड थिंग है यहाँ पे, in states like Gujarat, Rajasthan, Madhya Pradesh and Maharashtra over grazing is the one of the main reason of land degradation. और जिस तरह अगर हम गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान और महाराष्ट्र की बात करें तो वहाँ पे ओवर ग्रेजिंग करवाने की वजह से वहाँ पे लैंड डिग्रेडेशन हुआ है। In the state of Punjab, Haryana, western Uttar Pradesh, over irrigation is responsible for land degradation due to the water logging leading to increase in salinity and alkalinity in the soil. यानी कि ये सारे जो एरिया हैं, उत्तर प्रदेश, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश का एरिया खास करके, पंजाब, हरियाणा, वहाँ पे हमने क्या किया, ओवर इरिगेशन किया। हम थोड़ा ज़्यादा लालच आ जाता है, यानी कि हमें प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा करना, प्रॉफिट बहुत ज़्यादा कमानी है। इससे हम क्या करते हैं कि हम ज़्यादा प्रोडक्शन करने के चक्कर में लैंड का डिग्रेडेशन करते हैं। वो किस तरह से मैं बताता हूँ। मान लीजिए ये हरियाणा पंजाब का एक लैंड एरिया है, ठीक है, इसमें हरियाणा, पंजाब एंड वेस्टर्न उत्तर प्रदेश तीनों आ गया। यहाँ पे हमने हमारा लैंड है, वहाँ पे हमने क्रॉप को ग्रो किया है और यहाँ पे हमें पानी की ज़रूरत है, तो हम क्या करते हैं, ट्यूबवेल से जो है पानी वो पूरा छोड़ देते हैं। इससे क्या होता है, अब पानी तो इसमें पहुँच जाता है, ठीक है, रूट तक पहुँच जाता है, लेकिन दूसरा काम क्या करता है ये, ओवर पानी का ज़्यादा अबंडेंट पानी होने की वजह से जो इसके जो ज़मीन में जो मिट्टियाँ होती है, सॉइल होते हैं, ये पानी के बहाव में बह के निकल जाता है। तो इससे क्या होता है, जो सॉइल है, ठीक है, तो वो हट जाएगा, तो जो मिनरल्स है उसमें सॉइल में, तो बाद में वो ओवर इरिगेशन होने की वजह से वो उतना फर्टिलिटी नहीं दे पाएगा जितना वो पहले देता था, ठीक है। तो ये एक रीज़न है, ओवर इरिगेशन भी एक लैंड डिग्रेडेशन का मेन रीज़न है, ठीक है, जिसकी वजह से लैंड डिग्रेडेशन होता है ओवर इरिगेशन। तो ओवर इरिगेशन कहाँ पे होता है, Punjab, Rajasthan, sorry Punjab, Haryana and western Uttar Pradesh. And इसकी बात अगर हम करें ओवर ग्रेजिंग की, तो वो गुजरात, महाराष्ट्र, ये सारे एरिया कर, राजस्थान एंड महाराष्ट्र, जबकि माइनिंग एंड डिफॉरेस्टेशन वो है छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा और ये सब एरिया है, ठीक है। तो वहाँ पे इसके वजह से लैंड डिग्रेडेशन होता है। The mineral processing like grinding of limestone for cement industry and calcite and soapstone for ceramic industry generate huge quantity of dust in atmosphere. यानी कि इसके अलावा और बहुत ऐसे रीजंस है जिसकी वजह से लैंड डिग्रेडेशन होता है। जैसे कि आप मध्य प्रदेश अगर जाते हैं तो वहाँ पे आप सतना कटनी स्टेशन देखते होंगे तो आपको कितनी सीमेंट की फैक्ट्री दिखाई देगी, आपको ट्रेन से ही आपको दिखाई दी, दी जाएगी, दिखाई दे देगी कि कितनी वहाँ पे सीमेंट इंडस्ट्री है। तो उसकी वजह से क्या होता है, जहाँ पे सीमेंट इंडस्ट्री होता है वहाँ पे और जो सीमेंट है वो एटमॉस्फेयर में घुल जाता है, यानी एटमॉस्फेयर में घुल जाता है। इसके अलावा जो सेरामिक इंडस्ट्री होता है, जैसे कि टाइल्स इंडस्ट्री, ये सब जो इंडस्ट्री होता है, इसकी वजह से क्या होता है, जो एटमॉस्फेयर है वहाँ का, हवा में वो उसके जो कण हैं वो घुल जाते हैं और उसका इफ़ेक्ट क्या होता है, वो आसपास की जो ज़मीन है वहाँ पे वो चिपक जाते हैं ज़मीन से, ठीक है। जो क्या कहते हैं उसके सीमेंट के जो कण होते हैं, ठीक है, तो वो ज़मीन से चिपक जाते हैं और डस्ट लाइक डस्ट वो चिपक जाते हैं। उसमें क्या होता है कि जो ज़मीन की फर्टिलिटी है वो वहाँ पे कम हो जाता है, ठीक है। तो इसकी वजह से भी लैंड डिग्रेडेशन होता है। और जब बारिश होती है तो वो जो सॉइल है उसको क्या कहते हैं, वो पानी ज़मीन के एकदम अंदर तक, लैंड के एकदम डीप तक नहीं जा पाता है, ठीक है, ऊपर ही से बह जाता है। तो क्या होगा, अब जो है वो जो लैंड है वो उतना फर्टाइल नहीं रहेगा और लैंड को नुकसान हुआ वहाँ के सीमेंट इंडस्ट्री और सेरामिक इंडस्ट्री की वजह से। तो ये भी एक रीज़न हम कह सकते हैं लैंड डिग्रेडेशन का। It retards to the process of infiltration of the water into the soil after the shelter settles down on the land. In recent years, industrial influence and waste have become a major source of the land and water pollution in the many parts of the country. यानी कि बहुत सारे ऐसे रीज़न है जैसे कि वाटर पॉल्यूशन और ऐसे रीज़न जिसकी वजह से लैंड डिग्रेड हो रहा है, लैंड डिग्रेडेशन हो रहा है, ठीक है। तो इतना हमने बात किया कि लैंड डिग्रेडेशन होने का कौन-कौन से रीज़न है और कौन-कौन से हमारे जो इंडिया के स्टेट है वहाँ पे लैंड डिग्रेडेशन किसके वजह से हुआ है, what are the reason of behind this, ठीक है। So now we are talk about what is the major step to conserve our land degradation and what we need to take a step for conserve land degradation, ठीक है। तो कौन-कौन से ऐसे मेजर्स है जिसके थ्रू हम लैंड डिग्रेडेशन को बचा सकते हैं। तो now discuss about the measures. There are many ways to solve the problem of land degradation, यानी कि ऐसे बहुत सारे वेज है जिसके थ्रू हम लैंड डिग्रेडेशन को बचा सकते हैं, जैसे कि of afforestation and proper management of grazing can help to some extent. यानी कि एफॉरेस्टेशन, वहाँ पे हमने देखा डिफॉरेस्टेशन यानी कि पेड़ों को काट देना। अब यहाँ पे क्या बता रहा है कि हम किस तरह से लैंड डिग्रेडेशन को बचा सकते हैं, हम एफॉरेस्टेशन करें, यानी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा प्लांटेशन करें, ज़्यादा से ज़्यादा ट्री क्रॉप करें, यानी कि पेड़ों को लगाएँ। सेकेंड थिंग यहाँ पे है प्रॉपर ग्रेजिंग मैनेजमेंट, यानी कि मैं इस तरह से मैनेजमेंट करना है जिससे कम से कम नुकसान पहुँचे लैंड को, ठीक है। उस तरह से हमें ग्रेजिंग लैंड को मैनेज करना है।
उसके बाद है planning of shelter belts of plants, control on over grazing, यानी कि आ, हमें इस तरह से शेल्टर बेल्ट्स प्लांट लगाने होंगे जिससे हमारा ओवर ग्रेजिंग रुक सके। जैसे कि मैं एक क्या कहते हैं एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ। मान लीजिए आपका लैंड है, ठीक है, ठीक है, ये आपका लैंड है, यहाँ पे आपने क्रॉप को उगाया है, ठीक है, ये आपके क्रॉप है सारे। तो अब इसके जो सॉइल है वो पानी में बह के ना चल जाए या इसको नुकसान ना पहुँचे, इसके लिए आप यहाँ पे क्या करोगे, ट्री को ग्रो करोगे, चारों ओर ट्री लगा दोगे। आप देखते होंगे ना गाँव में भी ज़मीन के चारों ओर ट्री लगा होता है, तो इससे क्या होगा, लैंड डिग्रेडेशन होने का कम चांसेस हो जाएगा, ठीक है। यानी ये चारों ओर ट्री को हमने क्रॉप कर दिया, ट्री को लगा दिया, ग्रो कर दिया, तो उससे क्या होगा, लैंड जो डिग्रेडेशन है और ये जो फर्टिलिटी है वो भी बनी रहेगी ज़मीन की, और ज़मीन का सॉइल को भी कोई नुकसान नहीं होगा और लैंड डिग्रेडेशन भी नहीं होगा, ठीक है। तो इस ये ये सारे स्टेप्स हम उठा सकते हैं। Control over grazing, stabilization of sand dunes by growing thorny bushes are some of the methods of check and degradation is arid areas. यानी कि जैसे कि मैं राजस्थान की अगर बात करूँ, ठीक है, रेगिस्तानी एरिया, डेजर्ट एरिया, तो इस तरह से आपको डेजर्ट एरिया में आ, रेत के टीले जो होते हैं राजस्थान जैसे एरिया में, ठीक है, इस तरह से रहता है। तो उसमें क्या होता है, जो विंड आता है फोर्सेस से, बहुत ज़ोर से हवा वहाँ पे चलती है, तो क्या होता है, धूल के साथ, रेत के साथ धूल भी, मीन्स कि ये लैंड के जो सॉइल है वो भी उड़ के चल जाते हैं। तो इससे क्या होता है, लैंड को डिग्रेडेशन होता है। तो इसको रोकने के लिए हम क्या कर सकते हैं, जो ड्यून्स एरिया है, ठीक है, ड्यून्स एरिया है, मीन्स कि आप राजस्थान का एक ड्यून्स एरिया मान लीजिए, ठीक है, जैसलमेर एरिया, तो उस एरिया में हम क्या करेंगे, जो थॉर्नी बसेस होते हैं, मीन्स कि कटीले पेड़ होते लाइक बबूल ट्री, तो बबूल ट्री हमने ग्रो किया और वो क्या करेगा, उसके जो रूट्स होंगे ज़मीन में चिपक जाएँगे और उसके जो सॉइल है उस रूट से चिपके रहेंगे, तो जाएगा नहीं। इस तरह से हम ड्यून्स एरिया में हम ग्रो करेंगे थॉर्नी बसेस, यानी कि कटीले पेड़ जो होते हैं लाइक बबूल ट्री, वो हम ग्रो करेंगे और उसके जो जड़ होंगे, उसके जो रूट्स होंगे वो ज़मीन से चिपके रहेंगे, जिसकी वजह से लैंड के जो सॉइल है वो उड़ के ना जाए और चिपके रहें, ठीक है, जिससे लैंड डिग्रेडेशन को हम रोक सकते हैं। इस तरह से हम बहुत सारे पेड़ वहाँ पे रेगिस्तानी एरिया में लगा सकते हैं, डेजर्ट एरिया में, ड्यून्स एरिया में हम लगा सकते हैं बबूल ट्री, एंड उससे हम लैंड डिग्रेडेशन को बचा सकते हैं, ठीक है। I hope आपको ये समझ आया होगा।
Are some of the method of check and degradation in arid areas. Proper management of wasteland, control of mining activities, यानी कि माइनिंग एक्टिविटीज़ को कंट्रोल कर देंगे हम, ऐसा कोई सिस्टम बनाएँगे जहाँ पे कम से कम माइनिंग हो, या माइनिंग हो तो उस पर कोई ऐसी इंस्टीट्यूशन है जो उस पर कंट्रोल रख सकती है, तो उस हिसाब से हम स्टेप उठा सकते हैं। Proper discharge and disposal of industrial effluents and waste and treatment can reduce land and water degradation in industrial and sub urban area. यानी कि जो अर्बन एरियाज है, जो शहरी इलाके हैं, उसमें भी लैंड डिग्रेडेशन को हम रोक सकते हैं थ्रू प्रॉपर मैनेजमेंट की। वहाँ पे हम उससे रिलेटेड इंस्टीट्यूशन खड़े करें और उससे रिलेटेड आदमी को वहाँ पे लगाएँ और जो ज़मीन को नुकसान ना पहुँचाए, इस तरह से हम रिक्रूट कर सकते हैं। लाइक प्रोफेसर को हम रिक्रूट कर सकते हैं, साइंटिस्ट को रिक्रूट कर सकते हैं। तो इस तरह से हम प्रॉपर मैनेजमेंट के थ्रू हम लैंड डिग्रेडेशन को हम आ, कम कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हमने मेजर्स देखे लैंड डिग्रेडेशन का, what are the measures of the land degradation and what are the causes of the land degradation. I hope you will understand this topic. If you have any doubts regarding this top, uh, topic, you can ask in our WhatsApp group. Okay, thank you.